आज के वीडियो में हम लोग इम्पोर्टेंस एज लिमिट के बारे में देखेंगे कि प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति और सरपंच लोग कितने एज होने के बाद आप इसका इलेक्शन, इसके चुनाव में खड़ा हो सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का फर्स्ट क्वेश्चन। सरपंच बनने की कितनी उम्र होती है? ऑप्शन ए अट्ठारह, ऑप्शन बी इक्कीस वर्ष, ऑप्शन सी पच्चीस वर्ष, ऑप्शन डी तीस वर्ष। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी इक्कीस वर्ष की उम्र में आप सरपंच के लिए चुनाव लड़ सकते हैं। नेक्स्ट है, मुखिया बनने के लिए न्यूनतम उम्र कितनी होती है? तो ऑप्शन ए अट्ठारह, बी तीस, सी इक्कीस और डी तेईस। तो ऑप्शन होगा इसका नंबर सी, मुखिया बनने के लिए भी आपको इक्कीस वर्ष की उम्र होने के बाद ही आप इलेक्शन लड़ सकते हैं। नेक्स्ट है, विधायक मतलब एमएलए बनने की न्यूनतम उम्र कितनी होती है? अगर आप लोगों को पता है आंसर तो कमेंट करके इसकी सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी पच्चीस वर्ष। विधायक बनने के लिए पच्चीस वर्ष की उम्र होनी चाहिए। नेक्स्ट है, विधान परिषद मतलब एमएलसी बनने की न्यूनतम उम्र कितनी होती है? अट्ठारह वर्ष, पच्चीस वर्ष, इक्कीस वर्ष, तीस वर्ष। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी तीस वर्ष। एमएलसी बनने के लिए उम्र तीस वर्ष की होनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, लोकसभा का सदस्य बनने की न्यूनतम उम्र कितनी होती है? ऑप्शन ए इक्कीस वर्ष, ऑप्शन बी तीस वर्ष, ऑप्शन सी पच्चीस वर्ष, ऑप्शन डी पैंतीस वर्ष। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी पच्चीस वर्ष के उम्र होने के बाद ही आप लोकसभा यानी कि सांसद बन सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगर सदस्य बनने के लिए न्यूनतम उम्र कितनी होती है? ऑप्शन ए पैंतीस वर्ष, ऑप्शन बी इक्कीस वर्ष, ऑप्शन सी तीस वर्ष, ऑप्शन डी पच्चीस वर्ष। तो इसकी सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी तीस वर्ष होने के बाद आप लोकसभा का सदस्य बन सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुख्यमंत्री सीएम बनने की न्यूनतम उम्र कितनी होती है? ऑप्शन ए पच्चीस वर्ष, ऑप्शन बी अट्ठारह वर्ष, ऑप्शन सी अट्ठारह वर्ष मतलब बीस मान लीजिए आप, ऑप्शन डी तीस वर्ष। सही आंसर ऑप्शन नंबर ए पच्चीस वर्ष होने के बाद आप सीएम के पद पे जा सकते हैं। नेक्स्ट है, राज्यपाल मतलब गवर्नर बनने का न्यूनतम उम्र, तो ऑप्शन तीस, बीस, पैंतीस, पैंतालीस। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी गवर्नर बनने के लिए आपको पैंतीस वर्ष की न्यूनतम उम्र होनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राइम मिनिस्टर मतलब प्रधानमंत्री बनने का न्यूनतम उम्र कितनी होती है? ऑप्शन ए बीस, ऑप्शन बी पच्चीस, ऑप्शन सी तीस, ऑप्शन डी पैंतीस। सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी पच्चीस वर्ष होनी चाहिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रपति बनने की न्यूनतम आयु क्या है? तो ऑप्शन ए तीस वर्ष, ऑप्शन बी पैंतीस, ऑप्शन सी इक्कीस, ऑप्शन डी पच्चीस। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी पैंतीस वर्ष उम्र होने के बाद ही आप प्रेसिडेंट बन सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उपराष्ट्रपति वाइस प्रेसिडेंट बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? ऑप्शन ए बीस, बी पच्चीस, सी पैंतीस और डी तीस। सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी पैंतीस वर्ष उम्र होने के बाद ही वाइस प्रेसिडेंट बनते हैं। तो ये रहे कुछ आज gk question. इसी तरह gk question देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल JP Gk Study को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद।